अंतरास्टियस श्रम संगठन, ILO, International Labour Organization की ताजा रिपोर्ट की अनुसार वैश्विक तापमान में वृद्धी के चलते, जिस तरह गर्मी बढ़ रही है, उससे 2030 में 8 करोर नौकरियों के बराबर की उत्पादक्ता का नुकसान होगा. ILO ने ये अनुमान उस आधार पर लगाया है, जिसमें कहा गया है कि इस सदी के अंत तक वैश्विक तापमान में 1.5 डिग्री की बढ़ोत्री हो जाएगी. रिपोर्ट में कहा गया है कि तापमान में 1.5 डिग्री वृद्धी से 2030 में दुनिया भर के कुल श्रमी घंटों में 2.2 फिस्दी का नुकसान होगा, जो 2400 बिलियन यूएस डॉलर के आर्थिक नुकसान के बराबर है. Working on warmer planet, impact of heat stress on labor productivity and decent work सिर्शक से जारी, आयेलो की इस नई रिपोर्ट में जलवायू से वैश्विक, छेत्रिय, रास्टिय अस्तर पर होने वाले उत्पादक्ता और रोजगार के वर्तमान एवं संभावित नुकसान का आंकलन किया गया है. गर्मी के दबाव से ये आशय है कि शरीर के जहिलने की छमता कम हो जाए. ऐसी इस्तिती तब आती है जब तापमान 35 डिग्री से अधिक हो जाता है और आदरता की मात्रा भी काफी बढ़ जाती है. काम के दौरान अधिक गर्मी होने पर स्वास्त को भी नुकसान होने का खत रहता है जिससे जान भी जा सकती है. गर्मी की वज़ा से जो छेतर सबसे अधिक प्रभावित होता है वो क्रिशी छेतर है. दुनिया के लगभग 94 करोड़ लोग क्रिशी छेतर से जुड़े हुए हैं और अनुमान लगाया गया है कि गर्मी का दबाव बढ़ने से 2030 तक इस छेतर में लगभग 60 फिजदी श्रमिक घंटों यानि कि वॉकिंग आवर्स का नुकसान हो सकता है. इसके बाद निर्मान यानि construction का छेतर है. गर्मी की वज़ा से इस छेतर में भी नुकसान होता है. रिपोर्ट में अनुमान लगाया गया है कि इस छेतर में 19 फिजदी श्र इत्यादी छेतर शामिल हैं गर्मी का असर सभी देशों में समान नहीं होगा सबसे अधिक दक्षिनेशिया और पश्मी अफरीका के देशों पर इसका असर दिखाई पड़ेगा इन छेतरों में क्रमशा 4.3 करोड और 90 लाग नौकरियों के समान काम के घंटों के नुकसान होने के आसार हैं गर्मी की अधिकता का सबसे अधिक नुकसान गरीब देशों में होगा और उन्हें आर्थिक नुकसान भी जेलना होगा इंटरनेशनल लेबर ओगनाईजेशन के रिसर्च विंग के मुखिया कैथरीन सगेट ने कहा है जलवायू परिवर्तन की वजह से श्रमिकों के उत्पादक्ता प्रभावित होना एक गंभीर मसला है इस तरह कारे करने की परिस्तितियां बिगरती हैं तो इससे उच आयवर्ग वाले देशों और कम आयवाले देशों में असामानता और गहराने की संभावना बढ़ सकती है गर्मी के दबाओं से करोणों महिलाओं पर भी बुरा असर पढ़ रहा है जो सबसे अधिक क्रिशी कारे से जुड़ी हुई हैं इससे अच्छे भविश्य के लिए गाओं से पलाइन के मामले भी बढ़ सकते हैं रिपोर्ट में कहा गया है कि कारे अस्थलों पर ऐसे इंतजाम किये जाने की ज़रूरत है ताकि श्रमिक उच्छ तापमान में भी काम कर सकें गर्मी से बचने के इंतजमात होने चाहिए और श्रमिकों को गर्मी से बचाओ का प्रशिक्षन भी दिया जाना चाहिए नियोकता और श्रमिकों के बीच बातचीत होने चाहिए जिससे कामकाज के तरीकों में सुधार, काम के घंटों में बदलाओ नई तकनीक या उपकर्णों का उप्योग आराम का समय आदी के इंतजाम पर विचार विमर्श होना चाहिए